Tula rashi वालों, 28 जनवरी रविवार का दिन सौभाग्य योग में मघा नक्षत्र में केतु के प्रभाव के साथ दिन की शुरुआत। उसके बाद 3:53 पर पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में शुक्र का प्रभाव। शुक्र आपके लग्न का स्वामी है। इस समय शुक्र आपकी कुंडली के पराक्रम स्थान में मंगल और बुध के साथ गोचर कर रहा है। मंगल धन का स्वामी है, बुध भाग्य स्थान का स्वामी है। Tula rashi वालों के लिए पराक्रम स्थान में शुक्र मंगल बुध की युक्ति, राजयोग का निर्माण और भाग्य स्थान पर शुक्र बुध की दृष्टि। आज आपकी कुंडली के कर्म स्थान में चंद्रमा का गोचर और केतु द्वादश में, जबकि शनि आपकी कुंडली के पंचम भाव में, सूर्य आपकी कुंडली के सुख भाव में और बृहस्पति सप्तम भाव में गोचर करेगा। शुभ समाचार और जीवन में बड़ी सफलता। अब आपके बिगड़े काम भी बनेंगे, कोई बेहतर लाभ के अवसर भी प्राप्त होंगे, उत्साहजनक परिणाम की प्राप्ति होगी। केतु और शुक्र के प्रभाव से आज शत्रु भी आपकी प्रशंसा करेगा। नौकरी व्यापार में बड़े लाभ के अवसर मिलेंगे, हर समस्या का समाधान होगा, जीवन में तरक्की उन्नति होगी और जीवन में आ रही रुकावटें समाप्त होगा। आज का दिन तो Tula rashi वालों के लिए बड़ा सौभाग्यशाली दिन है। उपलब्धि, तरक्की, लोकप्रियता, आज मन का विश्वास से, जीवन में आगे बढ़ने का साहस से और सफलता कामयाबी से आज का दिन Tula rashi वालों को बड़ा ही भाग्यशाली बनाएगा। Tula rashi वालों, सौभाग्य योग में केतु और शुक्र के प्रभाव से आपके अच्छे समय की शुरुआत हो रही है, जो जीवन में बड़ी सफलता, कामयाबी, सुख, शांति और समृद्धि आपको प्रदान करेगा। तो Tula rashi वालों, चलिए जानते हैं विस्तार से आज का तुला राशि फल। जय श्री राम, जय हनुमान। ओम श्री हनुमंते नमः। संकट से रक्षा करो हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान। निश्चय प्रेम प्रतीत विनय करे सम्मान, तेहि के कारज सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान। हनुमान जी आपको भाग्यशाली बनाए, संकट से रक्षा करो हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान। 28 जनवरी रविवार का दिन, माघ माह कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि, सौभाग्य योग में मघा नक्षत्र में केतु के प्रभाव के साथ दिन की शुरुआत 3:53 तक मघा नक्षत्र का केतु, उसके बाद पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में शुक्र का प्रभाव आपको प्रभावित करेगा। सौभाग्य योग है मघा नक्षत्र का केतु और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र का शुक्र आपके जीवन में सौभाग्य सुख लाभ का सुंदर योग बना रहा है। आपकी कुंडली पर नक्षत्र स्वामी केतु और शुक्र का प्रभाव है, जिसके कारण आज आप साम दाम दंड भेद की नीति अपनाएंगे। अपने जीवन में कामयाबी सफलता के लिए वो सारा काम करेंगे जो एक प्रतापी इंसान करता है, जिसके अंदर साहस है, ऊर्जा है, शक्ति है, हिम्मत है, वही जीवन में सुख भी पाता है, कामयाबी सफलता भी प्राप्त करता है और जीवन में तेज गति से आगे बढ़ते जाता है। आज अपने शांत दिमाग से जो भी काम करेंगे वो काम आपके सफल हो जाएंगे। अपने शौर्य से अपने काम और अपना नाम आप रोशन करेंगे। आज का दिन आपके लिए बड़ा भाग्यशाली दिन है, क्योंकि आज पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र का शुक्र और मघा नक्षत्र का केतु अपने प्रभाव से आपको प्रभावित कर रहा है। इस समय आपकी कुंडली में शुक्र मंगल बुध की युक्ति है। राजयोग का निर्माण आपकी कुंडली में बना हुआ है, जिससे अब आपके सारे काम आसानी से पूरे होंगे, अपने लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे। आज आपके अंदर साहस भी होगा, कमिटमेंट भी होगी, मनोकामना पूर्ण करने की शक्ति भी होगी। शुक्र के प्रभाव से जीवन में सुख बढ़ेगा और केतु के प्रभाव से जीवन में पराक्रम बढ़ेगा। आज केतु आपको लाभ देगा, पराक्रम को बढ़ाएगा। वहीं गणेश जी के आशीर्वाद से आज का दिन सौभाग्य योग में आपके साहस, आपके हिम्मत से जीवन में बड़ी सफलता, लाभ और सुख लेकर आया है। कोई शुभ काम भी आपका आज पूरा होगा। अचानक से आपके जीवन में लाभ का योग बनेगा। दुख बाधा आपके जीवन से दूर होगी, दुखों का अंत होगा। केतु इस समय शनि के प्रभाव से प्रभावित है, केतु इस समय बुध से प्रभावित है, जिसके कारण केतु की शक्ति आपके जीवन के हर काम को प्रभावित करेगा। आज आपका चंचल मन, अपने मन को थोड़ा नियंत्रण में रखें तो जीवन में सफलता अवश्य प्राप्त करेंगे। अवश्य आपके जीवन में कोई बड़ी तरक्की, उन्नति, खुशखबरी की प्राप्ति होगी, क्योंकि आज आपकी कुंडली में बृहस्पति का सूर्य और मंगल के साथ संबंध बनाना और बृहस्पति का चंद्रमा के साथ नवम पंचम योग बनाना आपके लिए बेहद ही शुभ साबित होगा। जब भी बृहस्पति चंद्रमा के साथ नवम पंचम योग बनाता है, आप बड़े प्रभावशाली हो जाते हैं, सामर्थ्य आपके जीवन में बढ़ जाता है, समस्या से छुटकारा प्राप्त हो जाता है। जब चंद्रमा की स्थिति मंगल के साथ नवम पंचम होता है, उस समय आप परम महत्वाकांक्षी होते हैं, चक्रवर्ती तेजस्वी होते हैं, भाग्यशाली होते हैं, धनवान बनते हैं। आज आपकी कुंडली में मंगल के साथ शुक्र का गोचर करने से आप में एनर्जी बहुत ज्यादा होगा। वहीं शुक्र के कारण सुख समृद्धि प्यार आपकी जीवन में प्राप्त होगा। धन का सुख मंगल के कारण मिलेगा और आज सौभाग्य योग में आपके लिए धन संपत्ति का सुंदर अवसर प्राप्त होगा। आज आपके लव लाइफ में जीवन साथी का प्यार भी मिलेगा और जीवन साथी के भाग्य से आप भाग्यशाली बनेंगे। संतान के सुखों में वृद्धि होगा। जो स्टूडेंट हैं उनके सेल्फ कॉन्फिडेंस में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, जिससे आपको कोई बड़ी सफलता कामयाबी की प्राप्ति होगी। जो व्यापार करते हैं आज किसी पर आंख बंद करके विश्वास ना करें। अपने जीवन में जो भी पाना चाहते हैं अपने पराक्रम अपने शक्ति से आप पाएंगे। आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा। आज जो परिश्रम आप करेंगे उस परिश्रम का बढ़िया फल भी आपको मिलेगा। और आज आपकी कुंडली में बृहस्पति का चंद्रमा से प्रभावित होना, बृहस्पति का मंगल और सूर्य से प्रभावित होना धन की परेशानी को दूर करेगा। जो नौकरी करते हैं लाभदायक दिन सिद्ध होगा। बिगड़े काम आपके बनेंगे। अपने मन के भटकाव को रोकें, मन को भटकने से रोकें तो आज जीवन में धन भी कमाएंगे, आनंद भी पाएंगे। जो नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन तो बड़ा शुभ दिन साबित होगा, क्योंकि आज ये शुक्र का भी प्रभाव है, आज ये केतु का भी प्रभाव है और केतु बुध से प्रभावित है, जबकि शुक्र मंगल बुध के साथ युक्ति बना रहा है। सफलता और धन कमाने का सुंदर अवसर मिलेगा। आज कोई बड़ी खुशखबरी, आपकी समस्याओं का समाधान, आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी, आपके परिस्थिति में बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा, जिससे आज का दिन आपके लिए बेहतर साबित होगा। बड़े सौभाग्यशाली आप हैं। शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, चिंता आपकी दूर होगी, बाधा जीवन से समाप्त होगा। आज अपनी शक्ति से जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति करेंगे, विजयी बनेंगे और जीवन के हर क्षेत्र में सफलता, कामयाबी, खुशखबरी की प्राप्ति करेंगे। आज समृद्धि आपके जीवन में बढ़ रहा है। सौभाग्य योग में सौभाग्य का वरदान आपको प्राप्त होगा। अपने कर्म से शुभ फल आप पाएंगे। आज का दिन आपके लिए बड़ा सौभाग्यशाली दिन है। खुशहाली आपके जीवन में बढ़ेगा, मन का विश्वास और मजबूत होगा, कार्य की सफलता और तरक्की के रास्ते खुलेंगे।
आज का दिन आपके लिए बेहद ही शुभ दिन साबित होगा। आज मघा नक्षत्र का केतु पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र के शुक्र के प्रभाव से सौभाग्य योग में दिन आपके लिए सफलता, कामयाबी, सुख सौभाग्य लेकर आया है। आज राहु काल शाम 4:36 से 5:57। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। पश्चिम दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लकी कलर व्हाइट होगा और लकी नंबर 5 होगा। अमृत काल दोपहर 1:11, विजयी मुहूर्त 2:22, अभिजीत मुहूर्त 12:13 और ब्रह्म मुहूर्त सुबह 5:25 आपके लिए शुभ साबित होगा। तो आज कोई बड़ी सफलता, कामयाबी, खुशखबरी, मान सम्मान, सफलता आपके कदम चूमेगी और केतु शुक्र के प्रभाव से आप भाग्यशाली बनेंगे। दिन आपके लिए उपलब्धि, तरक्की, लोकप्रियता को बढ़ाने वाला साबित होगा। पंचमुखी हनुमान जी का दर्शन करें, आपके सारे काम सफल हो जाएंगे। आप बड़े भाग्यशाली हैं, बड़े सौभाग्यशाली हैं। हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें। जय श्री राम, जय हनुमान।